अल्लाह के नाम से शुरू, जो न सिर्फ मोहब्बत करता है बल्कि पसंद करता है इन लोगों को जो गौर फ़िक्र करते हैं। अस्सलाम वालेकुम my dears, I am your teacher sir Shakeel Ahmed. My, my dear students, today my topic is <clears throat> describing of motion. आज हमारा जो टॉपिक है, it's a very important topic. Whatever in our last topics, जो कुछ हमने अपने लास्ट टॉपिक में पढ़ा है, अब वक्त आ गया है कि उन तमाम चीज़ों को इम्प्लीमेंट किया जाए। ठीक है, सबसे पहले हमने ये पढ़ा कि Motion क्या होता है, रेस्ट क्या होता है, ठीक, और Motion की how many kinds of motion, इन सब इन सबको हमने अल्हम्दुलिल्लाह डिटेल में जो है, ठीक है, not only I explain in detail as well as I try my best level to understand each and everything concern about this topics. जो कुछ भी हो सकता था मैंने भरपूर तरीके से जो है आपको जो है तमाम कॉन्सेप्ट दिए। अब वक्त है उन तमाम कॉन्सेप्ट को जहन में रखकर हम अपने Motion की तरफ चलेंगे, जो हमारा टारगेट भी है। और इससे पहले हमने तमाम चीज़ें पढ़ी, these are very necessary, बहुत ज़रूरी थी इन टॉपिक तक पहुंचने के लिए। ठीक, मेरा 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 टॉपिक का नाम लिखा है डिस्क्राइबिंग ऑफ Motion. इसका मकसद ये है कि जब Motion जिसको हम ऑब्जर्व करने के लिए जा रहे हैं, not watch, observe करने के लिए जा, जा रहे हैं कि उसके अंदर वो किस तरीके से डिस्क्राइब होता है, वो किस तरीके से बयान होता है। अगर एक पॉइंट ए से और पॉइंट बी तक आप जाते हैं, सपोज मैं अगर यहाँ से यहाँ तक अगर मैंने ट्रेवल किया तो बज़ाहिर तो मैंने जो है कुछ मीटर या कुछ सेंटीमीटर जो है का फासला जो है डिस्टेंस कवर कर लिया, लेकिन इसके बीच के अंदर बहुत सारी फीचर्स हैं, बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ हैं Motion की। जब तक हम उन प्रॉपर्टीज़ को नहीं पढ़ेंगे we can't understand motion. Motion को हम समझ नहीं सकते। Motion को समझने से पहले जो तमाम चीज़ें थी वो मैंने आपको बताई, जो आपको जो जो Physics में जो कॉन्सेप्ट है रेस्ट का और Motion का, ठीक है, वो मैंने आपको दिया ताकि we are able to understand following topics. जो आने वाले जो टॉपिक्स हैं उनको हम अंडरस्टैंड कर सकें, ठीक है। सबसे पहले मैंने लिखा है the motion of an object, body भी हो सकती है, can be described by distance, displacement, speed, velocity and acceleration. इसका मकसद आसान लफ्जों में यह है कि जब भी हम Motion को बयान करने के लिए जाएंगे, Motion को बताने के लिए जाएंगे, तो Motion जब परफॉर्म होगा
इसमें ये सारी चीज़ें होती
तो ये जितनी भी चीजें मैंने बताई, ये these are the component of motion. ये तमाम किसी भी Motion की वो प्रॉपर्टीज हैं कि ड्यूरिंग द Motion ये उसके अंदर जो है ऑब्जर्व की जाती हैं, उसको स्टडी की जाती हैं। ये तमाम चीज़ें जो हैं उससे मिलकर बनी है। यानी कि तमाम चीज़ों से जब ये तमाम चीज़ें होती हैं तो एक जो Motion होता है वो क्या होता है, वो क्रिएट होता है, ठीक है। तो ये these are the some कुछ टर्म्स हैं, these are the these are the terms, कुछ ये टर्म्स है Physics के अंदर जिनको हम स्टडी करेंगे वन बाय वन। तो आज जो मैं जो राइट now या today I am going to explain या you can say surgery, surgery में ज़्यादा बोलूँगा क्योंकि हम जो है बहुत डीप से पढ़ते हैं चीज़ को, ठीक है। तो आज हम जो जिस चीज़ की सर्जरी करने के लिए जा रहे हैं वो ये है डिस्टेंस। इसी को मैंने अपना आज टॉपिक बनाया है। इसकी जो है मैं definition right away I don't write क्योंकि इसकी डेफिनेशन आपको समझ में नहीं आएगी, ठीक है। To understand the distance I am going into into example, by the help of example, ठीक है। I will explain as well as I will tell you each and everything, ठीक है, कि ये डिस्टेंस क्या होता है, ठीक है, और डिस्टेंस किस तरह परफॉर्म किया जाता है, ठीक है। तो मैं भी पूरी तरीके से कोशिश करूंगा और as well as I hope कि you are cooperate भी, आप भी मेरे साथ कोऑपरेट करेंगे, रिस्पॉन्ड करेंगे, ताकि मैं आपको बेहतर तरीके से समझा सकूं, ठीक है। अच्छा, सबसे पहले मैंने एक डायग्राम बनाया है। इस डायग्राम में मैंने बताने की कोशिश की है कि मैंने एक बॉडी बनाई है, एक इंसान, एक ह्यूमन की मैंने बॉडी बनाई है लाइक अ कार्टून, ठीक है। सिर्फ समझाने के पर्पज से मैंने बताया कि एक मैंने बॉडी बनाई है, एक बॉडी बनाने के बाद मैंने जो है एक ट्रायंगल मैंने बनाया है, ट्रायंगल मैंने बनाया है, ठीक है, एक ट्रायंगल बनाया है और ट्रायंगल बनाने के बाद मैंने इसके कुछ पॉइंट दिए, point A B and C, ठीक है। अब इस बात को बहुत गौर से समझिएगा कि what is distance होता क्या है, डिस्टेंस होता क्या है, ठीक है। सबसे पहले सपोज ये एक बॉडी है, एक ह्यूमन बॉडी है, He want to go somewhere. मैंने आसानी के लिए मैंने मैंने जो पॉइंट है इसको मैंने नाम दिया हैदराबाद। एक बॉडी है, ठीक है, कोई भी ये एक बॉडी है, कोई भी हो सकती है, ठीक है। एक बॉडी है, he want to visit somewhere, वो अपने घर से किसी दूसरे शहर को विजिट करना चाहता है, ठीक है। उसने प्लानिंग की भी मुझे जाना है, ठीक है। तो उसने वो हैदराबाद से चला मीरपुर खास, हैदराबाद से एक आदमी चला मीरपुर खास, और मीरपुर का जो फासला मैंने जो है समझाने के लिए थोड़ा रखा है, वैसे तो ज़्यादा है, फाइव किलोमीटर, ठीक है, समझाने के लिए। फिगर तो कोई सी भी उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। First he start journey from A to B, he start from Hyderabad and reach in Mirpur Khas. ये यहाँ पहुंच गया। पहुंचने के बाद फिर इसने कहा कि मुझे जो है मीरपुर खास पहुंचने के बाद इसने बोला, थोड़ा देर इसने रेस्ट लिया, फिर इसने कहा कि मुझे यार एक और जगह जाना है, कराची, ठीक है। He again start his journey from Mirpur Khas to Karachi. Karachi आ गया। कराची, मीरपुर खास से जो कराची तक का फासला था वो था तीन किलोमीटर, ठीक है। अभी इसकी जर्नी खत्म नहीं हुई, ठीक है। इसके बाद कराची पहुंचने के बाद इसने बोला कि मैं अपने घर जाना चाहता हूँ, जो मेरा, जो मेरी डेस्टिनेशन है, जो मेरा नेटिव प्लेस है, मेरा अपना घर जो है, मैं वहाँ जाना चाहता हूँ। तो ये कराची से दोबारा कहाँ आ गया, अपने हैदराबाद आ गया। तो कराची से हैदराबाद का जो फासला हुआ है फोर किलोमीटर, ठीक है। ये इसकी जर्नी थी जो कि ए से शुरू हुई और सी पॉइंट ए पे ही खत्म हुई, ठीक है। इसने अपनी जर्नी में और विजिट में जो है सबसे पहले उसने मीरपुर खास का विजिट किया, ठीक है। अब इससे मुझे, हमें कोई, कोई हमारा मैटर नहीं कि ये चाहे इसने बस की जर्नी की, चाहे इसने बाय वॉक की या बाय किसी और व्हीकल से की, इसको हम नहीं करें, हम इसने सिर्फ फासला तय किया है। हमें क्या, हमें, हमें, हमें इससे किससे गरज है? सिर्फ पाथ से, सिर्फ पाथ से, सिर्फ रास्ते से हमें गरज है, ठीक है। फिर यहां से यहां आया कराची, कराची से यहां पर आ गया, ठीक है। इस कंडीशन में अगर हमारे को, हम ये देखना चाहें कि इसने कितना फासला तय किया, how much he travel, तो हम क्या करेंगे, सीधा सीधा सबसे पहले ए से ए को बी, बी लिखेंगे, ठीक है, ए और बी का फासला लिखेंगे, फिर बी से सी का फासला लिखेंगे, बी सी लिखेंगे, और सी से फिर ए को लिखेंगे, ए सी लिखेंगे, ठीक है, और बीच में साइन दे देंगे प्लस का, ठीक है। उसके बाद फिर हम क्या करेंगे, इसके न्यूमेरिकल्स लिखेंगे, इसके नंबर लिखेंगे, इसकी वैल्यूज लिखेंगे, ठीक है, जो इसने ट्रेवल की है। यहां इसने फाइव किलोमीटर की है, यहाँ तीन किलोमीटर की है, यहाँ फोर किलोमीटर की है, इन सबको ऐड कर लेंगे तो ये हो जाएगा twenty kilometre. This is the This is the distance, ये हो गया डिस्टेंस। कोई बॉडी, ठीक है, कोई बॉडी अगर वो ट्रेवल करती है तो जिस, जिस पाथ को वो फॉलो कर रही होती है, जिस पाथ को वो फॉलो, ये रहा, ये तमाम जो पाथ है, इस तमाम पाथ को मैं आहिस्ता आहिस्ता जो है, अ, उसके वर्ड भी लूंगा ताकि आपको आसानी होती जाए उसके साथ साथ, ठीक है। ये तमाम जो, जो पाथ है इन सबको वो ऐड कर लेगी, सबको ऐड कर लेगी। तो in the, in the result of addition whatever जो भी रिजल्ट आएगा उसको हम आसान लफ्ज में क्या बोलेंगे?
Distance.
Distance. Physics की जबान में this is called the distance. तो आप ये सोचेंगे सर जो है वो ये तो Physics में हो गया, लेकिन हम अपनी आम रूटीन में भी जो है इसी तरह कैलकुलेट कर रहे होते हैं। हाँ बिल्कुल कर रहे होते हैं, इसमें कोई शक नहीं, क्योंकि Physics हमारी रूटीन लाइफ का हिस्सा है, ठीक है। ये तो एक स्टार्टिंग है, अभी, अभी बहुत सारी चीज़ें आना शुरू होंगी, ठीक है। लेकिन ये वही तरीका है जो हम अपने आम तौर पे कैलकुलेशन कर रहे होते हैं अपने डिस्टेंस को काउंट करने के लिए, क्योंकि because physics is the part of our life, हमारी जिंदगी का हिस्सा है। मैंने आपको कल भी कहा था, उससे पहले भी कहा था, Physics क्या है, हमारी बो-, हमारी रूटीन, हमारी जिंदगी का, लाइफ का हिस्सा है। सिर्फ क्या चाहिए, देखने वाली आंखें चाहिए, ठीक है। तो ये कहलाएगा डिस्टेंस, ठीक है। अब इस पूरे, पूरे, उस पूरे जो, जो सिनारियो है इसमें आपने सिर्फ एक बात याद रखनी है कि डिस्टेंस के अंदर हम सिर्फ क्या करते हैं, पाथ को देखते हैं। किसको देखते हैं? पाथ को देखते हैं और डायरेक्शन को इग्नोर कर देते हैं। आप बोलेंगे सर ये तो फिर इसमें तो डा-, डा-, डायरेक्शन जो है ना ये, ये यहाँ की होगी, यहाँ की डायरेक्शन, यहाँ की डायरेक्शन, ठीक है।
और सर मैं यही पूछना चाह रही थी, डेफिनेशन से जो है फिगर थोड़ी चेंज है, डेफिनेशन से फिगर चेंज है, जैसे उसमें डायरेक्शन की डायरेक्शन नहीं आ रही, इसने तो सोचा हुआ है कि हैदराबाद से भी पहुंच जाए।
हम्म, हाँ नहीं, इसमें डायरेक्शन इसमें उसके जहन में है, लेकिन इसके अंदर जो है पाथ के अंदर, मैं आगे की थोड़ी बात बता रहा हूँ आपको, थोड़ा सा हिंट्स दे रहा हूँ, ठीक है। इसमें अभी स्टार्ट है, इसके अंदर डायरेक्शन को इग्नोर हो जाता है, डायरेक्शन नहीं होती है।
इग्नोर करना।
ये चीज़ को मैं पहले भी कह चुका हूँ, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि आप डिस्टर्ब हो जाएं। आज जो आई हैं आप सीख के जाएं कुछ ना कुछ, तो पूरी प्लानिंग करके आता हूँ, पूरा पढ़ के आता हूँ, समझ के आता हूँ, और आपके जहनों को भी पढ़ता हूँ कि आप कितना हजम कर सकती हैं, कितना डाइजेस्ट कर सकती हैं। मैं कोई ऐसी चीज़ को नहीं छेड़ता, मैं चाहता था उसको एक दिन में भी पूरा कर देता, ठीक है, लेकिन इसको तीन चार दिन लगेंगे। मुझे आपकी जहनों को पता है, मैं एज पर आपके जो माइंड है बच्चों के उसी के हिसाब से चल रहा हूँ।
ठीक है, बात समझ में आ रही है? ऐसे तो आपको और भी जगह पढ़ाया जा रहा है, लेकिन हमारे पास रिजल्ट उसका कुछ नहीं है। ठीक है, बात समझ आ रही है? और you know very well, आपको बताने की जरूरत नहीं है। ठीक है, तो बड़ा एहतियात के साथ चलना पड़ा आपको समझाने के लिए। ठीक है, अब यहां पर जो है ये क्या हो गया हमारे पास, ये हो गई डेस्टिनेशन हमारे पास, डिस्टेंस हो गया, सॉरी डिस्टेंस हो गया, Physics की जबान में भी डिस्टेंस हो गया और हमारी जबान में भी डिस्टेंस हो गया। ठीक है, इसके अंदर लेकिन एक चीज ध्यान में रखिए, क्या है कि We ignore the direction, बस ये रख लें, ध्यान में रख लें बस।
Without direction.
ठीक है, और एक, एक बात ध्यान में और बिठा लें कि डिस्टेंस के अंदर डायरेक्शन नाम की कोई चीज नहीं होती है, डायरेक्शन नाम की कोई चीज नहीं होती है। बीइंग ए टाइम रख लें, बीइंग ए टाइम, सिर्फ ऐसे यूं करके सेफ रख लें, ठीक, अमानतन रख लें ये बात को थोड़ी देर के लिए जहन के अंदर। ठीक है, लेकिन इससे आपने घबराना नहीं है, सवाल आपके जहन में पैदा होंगे, उसको आपने प्रेस करके दबा देना है। बस आपको बच्चों की तरह याद रखना है कि इस डिस्टेंस में वी इग्नोर द डायरेक्शन। ठीक है, अच्छा, now I I would like to give another example. मैं थोड़ा सा आपको जो है एग्जांपल और दूंगा, आप यहाँ के बैठे ज़्यादा यहाँ यहाँ आ जाए, अभी आ जाए, ताकि मेरी जो है ना वो, वो कंसल्टेशन ज़्यादा रहेगी। ठीक है, एक कांटेक्ट नहीं बन पाता। ठीक है, अब ये मैंने एग्जांपल टू ली। अब इसके अंदर क्या हो रहा है कि इसके अंदर भी एक पाथ है, बट पाथ इज डिफरेंट। पाथ ये था, यहां ये था ट्रायंगल, अब थोड़ी थोड़ी सी मैं आपको बढ़ाने की कोशिश कर रहा हूं आहिस्ता आहिस्ता। ठीक है जी, अच्छा अच्छा जी, ये एक पाथ मैंने बनाया टेढ़ा मेढ़ा, पाथ टेढ़े मेढ़े होते हैं, देखा है पाथ, भाई रास्ता टेढ़ा टेढ़ा मेढ़ा होता है ना, अब रास्ता नहीं बोलूंगा, पाथ बोलूंगा बस। ठीक है, क्योंकि हमें पूरी जिंदगी पढ़ना ही है, अगर Physics पढ़नी है तो। ये पाथ क्या है, ये कर्व के अंदर है, लेकिन हम इसको भी क्या करते हैं, क्रॉस करते हैं। और ज्यादातर जो है दिस काइंड ऑफ पाथ हमें we found in the northern areas, हमें वहां ज्यादा मिलते हैं। अगर आपने वहां जिस जगह का विजिट किया तो वहां इसी तरह की पगडंडी होती है, लोग इस तरीके से जा रहे होते हैं। ठीक है, तो आप थोड़ी देर के लिए समझ लें कि you are in the Abbottabad, आप एबटाबाद के अंदर हैं और आप शिमला पहाड़ी के ऊपर हैं। ठीक है, या वहां पर आप, आप किसी जो है उस किसी प्लेस के ऊपर है। ठीक है, ये आपकी डेस्टिनेशन ए है और ये डेस्टिनेशन बी है। ठीक है, आपने यहां पहुंचना है। ठीक है, तो आप क्या करोगी, आप यहां से चलोगी, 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 यहां पहुंच जाओगी। ठीक है, ठीक है, अब अब आपके जहन में बात होगा कि इसमें आपकी डायरेक्शन है ही नहीं, आप किसको फॉलो कर रही हो, पाथ को फॉलो कर रही हो। क्योंकि देखो ना, यूं आ गई, यूं आ गई, यूं आ गया, यूं आ गया, यूं आ गया, यूं आ गया, मकसद यूं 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 चल रहा है। ठीक है, डायरेक्शन नहीं है, लेकिन आप किसको फॉलो कर रही हो, पाथ को। आपको इससे गरज ही नहीं है कि रास्ता कितना लंबा है, आपको तो बस लग गई जहन के अंदर, आपने क्या करना है, I have to reach on the destination, uh, destination of B, मुझे बी तक पहुंचना है। जब बच्चे होते हैं, बच्चों को पता नहीं होता, बच्चे चल, चले जाते हैं, चले जाते हैं, तो वो आंखों का बेल बांध देता है, जो वो सारा दिन क्या बोलते हैं, कहावत भी मेरे जहन से आ रही है, कोल्हू का बेल, जो बहुत से लोग सोचते नहीं है ना, वो का, काम में लग जाते हैं, तो उनके लिए जो है एक एग्जाम्पल इस्तेमाल की थी कोल्हू का बेल। कोल्हू का बेल का मकसद ये होता है कि वो उससे जब काम लेते हैं ना, उसकी आंखों में पट्टी बांध देते हैं, वो बेचारा सारा दिन ते, तेल की जो वो लगा के सारा दिन चल, चलता रहता है वो। तो बहुत से बच्चों के लिए, बहुत से लोगों के लिए वो इस्तेमाल करते हैं कि आप तो you, you are just like a कोल्हू का बेल होगा, कोल्हू की बेल की तरह काम कर रहे हो आप, ठीक है। तो, तो ये समझ लो कि बच्चे भी ऐसे ही करते हैं, ठीक है, उन्हें इससे गलत नहीं होता कि भाई क्या है, और कुछ जगहों पे तो कोई रास्ता होता ही नहीं, रास्ता ही ऐसे ऐसे ही होता है। तो अब इस तरह का जो रास्ता आएगा तो उसके लिए भी आपको क्या करना पड़ेगा, उसके लिए भी आपको आपने डेस्टिनेशन को करने डायरेक्शन नहीं, डिस्टेंस को, हाँ डिस्टेंस को मेजर करने के लिए आप थोड़े थोड़े तरीके से यहां से शुरू होंगी, यहां लगाएंगी, यहां से लगाएंगी, टेप से नापेंगी, ठीक है।
डायरेक्शन, डायरेक्शन को इग्नोर कर।
तो इस तरीके से आप जो है तमाम डिस्टेंस को कैलकुलेट कर लेंगी। आप क्या करेंगे, सबसे पहले आप क्या करेंगी, ट्वेंटी लिखेंगी, फिर प्लस कर देंगी, फिर फिफ्टी लिखेंगी, फिर प्लस कर देंगी, फिर फोर्टी लिखेंगी, फिर प्लस कर देंगी, ठीक है, फिर फिफ्टी लिखेंगी, फिर प्लस कर देंगी, फिर फोर्टी लिखेंगी, ठीक है, फिर सिक्सटी लिखेंगी, ठीक है, और फिर थर्टी करके इसको आप कर देंगी। फिर आप बता देंगी कि this is the distance of the point A to point B, ठीक है। आगे सवालात आएंगे, आगे आपके सामने चीजें आएंगी, ठीक है। तो आपके पास अगर पाथ भी टेढ़ा बेड़ा आ जाए तो वी डोंट केयर, हमारे सामने कैसी पाथ आ जाए, पाथ को हम पढ़ चुके हैं, रैंडम पाथ भी पढ़ चुके हैं, ठीक है, ठीक है। तो इस किस्म की जो अगर पाथ आएगा तो उस पर भी हम क्या करेंगे, जस्ट किस पे करेंगे, डिस्टेंस पे करेंगे। डिस्टेंस हमारे पास किसी भी किस्म का आ जाए, जब भी हमारे पास कोई भी पाथ आएगा तो हम उसको जो है मेजर से या किसी भी जो भी हमारे जो, जो इंस्ट्रूमेंट होगा उससे नाप कर उसको जस्ट क्या कर देंगे, उसको ऐड करके सम करके उसको दिखा देंगे भाई this is the distance of somewhere, कहीं का भी हमें वो दिया हुआ बोलेंगे ये हमारे पास डिस्टेंस है, ठीक है। तो ये थी दो एग्जाम्पल। अब इन एग्जाम्पल के बाद अब हम पढ़ते हैं इसकी कन्वेंशनल, कन्वेंशनल डेफिनेशन। मकसद कन्वेंशनल का मकसद ये पुरानी पुरानी बनी बनाई डेफिनेशन, ठीक है, जो रट्टे वाली होती है, रट्टे वाली डेफिनेशन पढ़ते हैं आसान लफ्जों में, ठीक है। लेकिन इन डेफिनेशन में भी बड़े मायने हैं लफ्जों के अंदर, ये पूरी पूरी जामे जामे बनी हुई है सारी की सारी है, ठीक है। आ रहा हूँ इसमें, आ रहा हूँ बेटा, मैं आ रहा हूँ।
अब ठीक है, चलें जी, इधर, इधर आ जाता है।
स्टक हो जाए सब अब आया।
अच्छा जी, आपको आ रहा है, ठीक है, ठीक है। अच्छा, अब डेफिनेशन में बोलती है द टोटल लेंथ, टोटल लेंथ यहाँ की, यहाँ की, यहाँ की टोटल लेंथ, अब हम समझ आएगी। द टोटल लेंथ, सारी लेंथ, ये वाली लेंथ सारी कवर्ड, कवर की जाती है, कवर्ड की जाती है मकसद, ठीक, कवर यानी यहाँ से यहाँ तक, यहाँ तक पहुंच गया तो कवर हो गई ना सारी ये, कवर्ड बाय मूविंग बॉडी। कोई भी इंसान वो मूवी करता हुआ जाए, जाएगा ना, without mentioning direction, is called distance, is called distance. कोई भी बॉडी जब चलेगी, जब वॉक करेगी, जब वो रन करेगी इन एनी शेप, तो वो किसमें होगी, मूविंग फॉर्म में होगी। और वो जितना भी, जितना भी फासला तय करेगी, जितनी भी लेंथ तय करेगी, लेंथ, ठीक है, उन सबको क्या, अगर वो तय करती है और उसमें डायरेक्शन नहीं होगी, उसको हम क्या बोलेंगे, डिस्टेंस बोलेंगे। The total distance length covered by moving body without mentioning direction is called distance. कोई भी बॉडी, ठीक है, वो कवर का मकसद जमा कर लिया उसने सारा, ठीक है, जितने भी लेंथ, लेंथ सारा लेंथ, अब चाहे वो रास्ता टेढ़ा हो, चाहे गोल हो, चाहे वो रैंडम हो, चाहे वो सर्कुलर, सर्कुलर फॉर्म के अंदर हो, चाहे वो लीनियर फॉर्म के अंदर हो, आपको भी इस्तेमाल लफ्ज करना है ताकि आपको याद रहे, ठीक है। लीनियर फॉर्म के अंदर हो, चाहे वो सर्कुलर फॉर्म के अंदर हो, चाहे वो रैंडम हो, ठीक है, ठीक है, चाहे वो रोटेटरी हो यानी ऑक्सीलेटरी वाली ऑक्सीलेटर हो, ठीक है, उन सबको हमको हम क्या करेंगे, जमा कर लेंगे इन केस ऑफ डिस्टेंस के अंदर, ठीक है।
रोटेटरी हो।
तो ये क्या था, this is the topic of distance. अब इसकी कुछ चीजें हैं मैथमेटिकली, इसको जरा अब उसकी तरफ भी आते हैं जिन्हें हमें वास्ता पड़ने वाला है। अच्छा, ये जो डिस्टेंस है, कौन सा वर्ड ऐसा है इंग्लिश का जिससे इसको डिनोट किया जाता है? तो वो जो वर्ड है वो है एस। देखो एस मिल नहीं रहा इससे, ठीक है, इसकी गहराई में बाद में जाएंगे, ठीक है। एस से इसको क्या किया जाता है, डिनोट किया जाता है। जब भी हमारे को डिस्टेंस लिखना होगा तो हम क्या लिखेंगे, एस बराबर है ट्वेल्व किलोमीटर, ऐसे लिखेंगे, ठीक है जी। सबसे पहला वर्ड आ गया S, S denoted by distance, ठीक है। दोनों में फर्क है, ठीक है, लेकिन आपको ये मेमोराइज हो जाएगा आहिस्ता आहिस्ता, ठीक है। दूसरा ये है कि it is a scalar quantity. क्या है ये? ये एक स्केलर क्वांटिटी में क्या होती है? शाबाश, मैंने आपको स्टार्ट में बीच में एक, एक लेक्चर दिया था, मैंने पढ़ाया था, जिसकी कोई डायरेक्शन ना हो, such quantity which has no direction,
जिसकी कोई डायरेक्शन
कोई डायरेक्शन तो है नहीं, मैंने भी आपको यहाँ बताया है, ठीक है, कोई डायरेक्शन है नहीं है। अब कैसे नहीं है ये आगे आगे समझ में आपकी आएगी, लेकिन अभी इस, इस टाइम के लिए इतना ही काफी है, ठीक है। अच्छा, अब इसकी कोई, कोई नहीं है। अब इसकी प्रॉपर्टी क्या है? Which has only magnitude. Magnitude क्या है? इसके पास सिर्फ और सिर्फ क्या होता है? इसके पास सिर्फ और सिर्फ वैल्यूज होती है। वैल्यूज को बोलते हैं मैग्नीट्यूड Physics की जबान में। और हमारे पास क्या वैल्यूज आई है? 20 किलोमीटर,
ट्वेल्व किलोमीटर
हाँ सॉरी 12 किलोमीटर आई है हमारे पास। ये क्या कहलाएगा इसका?
नहीं
मैग्नीट्यूड। जब आपको लेक्चर दिया जा रहा होगा तो उसमें आपको ये नहीं बताएंगे, उसमें आप बताया जाएगा आपको मैग्नीट्यूड। मैंने आपको दोनों चीजें बता दी है, ठीक है। तो दिस इज कॉल्ड मैग्नीट्यूड। ये मैग्नीट्यूड पे डिपेंड करती है, क्यों? ये लेंथ, लेंथ जो है कॉन्शियस है, लेंथ पे डिपेंड कर रही है। तो लेंथ को जब हम निकालेंगे, जब हम करेंगे तो मैग्नीट्यूड ही निकलेगा। अगर मैं इसको सबको ऐड करूंगा तो मैग्नीट्यूड ही आएगा ना, मतलब अगर वैल्यूज ही आएंगी ना। वैल्यूज को क्या बोलते हैं Physics में? मैग्नीट्यूड, ठीक है। तो ये क्या करती है? मैग्नीट्यूड पे डिपेंड करती है, विच हैज ओनली मैग्नीट्यूड। वो मैग्नीट्यूड क्या हो सकता है? 20 मीटर हो सकता है, 20 किलोमीटर हो सकता है, ठीक है, और 50 मीटर हो सकता है, एक्सेट्रा, कुछ भी वैल्यू हो सकती है, ठीक है। और इसके अंदर क्या नहीं आएगी? डायरेक्शन नहीं आएगी, डायरेक्शन नहीं आएगी। It's a because it is a scalar quantity, और स्केलर क्वांटिटी में डायरेक्शन होती ही नहीं है, डायरेक्शन नहीं होती, ठीक।
नहीं होता।
बार बार आपके सामने रिपीट होगा, बार बार आपके सामने रिपीट होगा, तो इंशाल्लाह यू विल अंडरस्टैंड, ठीक है। अच्छा, अब इसकी क्या है, एक प्रॉपर्टी क्या है? अब ऐसा यूनिट के अंदर इसका यूनिट क्या है?
मीटर।
मीटर है, जो आप पढ़ चुकी है। लेंथ का क्या होता है? मीटर। इसमें लेंथ इस्तेमाल हो रही है, इसमें क्या हो रही है? लेंथ हो रही है, लेंथ हो रही है तो उसका क्या है? मीटर है, इसका मीटर है, इसका ऐसा यूनिट क्या हो गया? मीटर हो गया, ठीक है। अच्छा, वो आ गया इट हैज नो डायरेक्शन, मैंने आपको बता दिया ये, ठीक है। अब इसका फार्मूला क्या है? ठीक है, इसका फार्मूला है, अगर हमारे को जो है डिस्टेंस मालूम करना है तो हमें दो चीजें और चाहिए होंगी। वो चाहिए कि एक चाहिएगा वी और एक चाहिएगा टी। वी से मुराद है स्पीड और टी से मुराद है टाइम। अगर हम स्पीड और टाइम को आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे तो वी गेट
Distance
distance मिल जाएगा हमारा। अभी आपको समझ में ये नहीं आएगा, लेकिन मैंने फार्मूला लिख दिया है ताकि आपको इससे अवेयरनेस हो जाए आपको, ठीक है। जब वो ऐसे ऐसे पढ़ेंगे तो फार्मूले आपको ऑटोमेटिकली समझना आना शुरू हो जाएंगे, ठीक है। तो इसीलिए हमने रिप्रेजेंट किया है S for distance, V for speed, V से नो स्पीड, ठीक है, और टी फॉर टाइम, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पर ये पूरी एंडिंग हो गई है, ठीक है। आई थिंक सो कि आपको ये अल्हम्दुलिल्लाह समझ में आ गया होगा, मैंने थोड़ा किया है, ठीक है। और कुछ कोई है इसके सवाल सवाल वगैरह नहीं है? ओके, बिल्कुल राइट। चलिए जी, अब मैं वाइंड अप करता हूँ। उम्मीद है डियर स्टूडेंट आपको मेरा लेक्चर पसंद आया होगा। अगर आपको किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम हो, कोई हेजिटेशन हो, तो यू कैन इनबॉक्स मी, इंशाअल्लाह आई वुड रिप्लाई। अस्सलाम वालेकुम।